इटली अपॉक्वाइंटमैंट्स एक बहुत बड़ा इशू बना हुआ है जिसने भी कूछो जिसने भी बात करो वो इटली अपॉअजमेंट्स का रोना रोता है गोरा वाक्वा इटली के अपॉइबंश हुने जिनको मिल रही है या जो लोग पैसे दे कर ले रहे हैं तो आपको क्या त्रिका का अडॉप्ट करना है किस तरह से आपने लेनी है ताकि आप बगार एक्स्रा पैसे खर्च किये अपॉट्मेंट जो है वो ले सके तो सारी डिटेल आज की स्टूडियो में हम डिसक्स करेंगे वीडियो आप आखर तक देखेंगा ताकि कोई भी हमारा जो आज का टॉपिक वो है इटली की अपॉट्मेंट्स की उपर उसकी करंट सिटूइशन की उपर और वो आप किस तरह से ले सकते हैं और जो मार्कीट में इस वक्त ऐसे देकर अपॉट्मेंट्स ले रहे हैं उनके साथ क्या हो सकता है यह सारी डिटेल आज की हैं उनको भी गाइड करेंगे किस तरह से वो अपॉट्मेंट्स ले सकते हैं और यह वाला प्रॉब्लम उनको नहीं आएगा मजीद आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो भी कर ले ताकि आने वाले दिनों में जो भी स्टुड़ इटली की अपॉट्मेंट्स की बेसिकली हिस्ट्री क्या है इटली की अपॉट्मेंट्स हमेशा से ही जो है ना यह प्रॉब्लम रहा है पहले एक उनका प्रॉसस होता था जिसके अंदर आप प्री इन्रॉल्मेंट करवाने के बाद वह वैसी आपको कहती थी कि आप अपने एक call का एक सिस्टम लागे लिए आप call करें और call पे आप जो है appointment बुक करो आ लें उसके अंदर भी timing होती थी कि उस timing के अंदर अगर आप call करते हैं call किसी की पिक हो जाती थी किसी की पिक नहीं होती थी वो भी उन से handle नहीं हो रहा था वो भी एक बहुत बड़ा जो है mess create हो और यह जो है problem इसी तरह से था अब उन्होंने एक third party जो है वो launch कर दिया है third party system बना दिया है जिसको BLS के नाम से है BLS का पोर्टल है जिसके उपर आप जाकर appointment बुक करते हैं लेकिन problem स्टिल अभी भी होई है कि वहां पर भी बहुत सारे लोगों को appointment मिल रही है जिनको मिल रही है वहां पर सुनने में यह आ रहा है कि वहां पर appointment बुक हो जाती है कुछ agent हजरात वहां पर already बुक करके बैठ जाते हैं और फिर उनको appointments जो है sell भी करते हैं वो बेचते हैं तो यह भी एक सिल्सले rumors हैं और इसके अंदर कुछ हकीकत भी है कि ऐसे हो भी रहा है तो इस तरह से यह सिल्सले एक चल रहा है अब बाते हैं कि क्या हम जो अभी हमारे students है या जो लोग weekly में apply करें क्या उनको appointments देनी के लिए क्या करना चाहिए और किस तरह से तरीका कार adopt कर सकते हैं कि उनको appointments मिल जाए एक time दिया है हमने इनको एक तरीका कार बताया कि आपने सिर्फ एक या दो गेंडे अगर आप बैठेंगे और पिर सोचेंगे कि आपको appointment मिल जाएगी तो ऐसे नहीं होगा आपको time देना पड़ेगा आपको off and on आप खुद से या किसी और के अपने बैन भाई के जरीए भी आप ये manage कर सकते ताकि अगर वो खुद उठें तो कोई और दूसरा उनकी जगा पर उसको देख ले और वो सारा उस process को समझते हैं और वो appointment बुक कर लेते हैं एक तो यह है कि आपने इसको time देना है और आप उससे appointment बुक कर सकते हैं दूसरा त्रीका कर यह है कि पैसे दे के भी लोग appointment ले रहे हैं अब वो BLS के इसके अंदर कितना involved है या BLS के भी notice में है या नहीं है इसके ओपर मैं कुछ नहीं करे सकता लेकिन बिल्कुल ऐसा news आ रही है कि लिए लोगों ने पैसे दी हैं और फिर उनको appointment मिल ली है इसके ओपर लेकिन एक आपने चीजों का ध्यान रखना है जो लोग पैसे दे के appointment जो है वो ले रहे हैं उनको मैं एक बात बताना चाता हूँ एक student है जिसने पैसे दे के appointment ली तो फिर उसको क्या हुआ उसके साथ यह हुआ कि उसकी गलस स्लॉट जो उसके लिए बंती ही नहीं थी स्लॉट उसके अंदर उन्होंने उसको ये अपांटमेंट उसकी एजेंड ने बुक कर दी और उसके उपर बैन लग लग लिया एक और जिसने अपांटमेंट ली उसको फास ट्रैक के अंदर उसके अपांटमेंट बुक होगी जबके वो नॉर्मल ट्रैक का student था उसके उपर भी एक स्मेस्टर का बैन लग गया तो ये आपके साथ जो है ये न्यूज की हम जो स्क्रीन शाट भी आपके साथ शेयर कर देंगे य तो ये भी एक student के साथ हो रहा है कि उनकी अपांटमेंट उनकी agent जो है वो गलत जगह पे गलत slots के अंदर बुक करते हैं या उनका जो track बनता ही उसके अंदर बुक करते हैं और उसके बाद ये उनका band लग सकता है या वहां से उस country के अंदर कभी भी जाही नहीं सकेंगे तो ये इस चीज़ को भी आपने जेन में रखना है कि अगर आपने किसी agent के जरीए apply करना है या agent के जरीए आप ले रहे हैं तो क्या वो जो चीज़ आपको दे रहा है क्या वो ही है वो आपके लिए फाइदा मन भी है या आपका उसके उपर band लगने का chance बनी तो ये चीज़ें हैं आप फ्रांस के अंदर भी apply कर सकते हैं चेक रिपबलिक में भी apply कर सकते हैं वहां पर appointments का इतना बड़ा issue नहीं है master degree के लिए कर आप करना चाहते हैं four year master degree आपने चार साला bachelor किया हुआ है तो master degree के लिए मास्ट्रिया भी अच्छा option है वहां पर भी इस वक्त जो एक verification or legalization क appointments का issue था वो जो है खतम हो गया अब भी मिलना start होगी है तो वहां पे भी आप उसको consider कर सकते हैं otherwise आप चेक रिपबलिक फ्रांस के अंदर apply करते हैं वहां पे इस तरह से appointments का issue नहीं है इटली के अंदर appointments का issue है लेकिन अगर आप इसको wisely समझ से consult करके अगर आप इसको करेंगे तो जैसे हमारे पांच students ने appointments नहीं हैं इस तरह से आप भी ले सकते हैं यह और multiple appointments हैं यह मैंने सिर्फ आपको अगस्त की बताई हैं आप जो है इसके अंदर और भी हर मंद्गी हैं सेptember में आके और भी appointments हैं जो हैं कि हम इंशाला आने वाले दिनों में वीडियो के अंदर आ हमारी appointments तो आप में share नहीं करना इसलिए मैंने आपको बताई हैं जो कि अरड़ी गुजर चुकी हुई हैं तो इस तरह करके आप जो है appointments ले सकते हैं अचा दूसरा हमने एक BLS के उपर last कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाई थी तो उसके उपर भी students का बड़ा reaction था कि हैं अल्टिमेटली हमने उसके उपर ही बात करनी हैं लेकिन अगर आप वाइजली चलें समझ से चलें उससे टाइम दें तो इन्शाला यह वाला पोर्टल जो है मुश्किल जो है हर हालत मी मने आपको इस्टी में बता दिया है कि पहले email का सिस्टम था फोन का सिस्टम था अब BLS का सिस्टम है हर जगा पर ही ऐसा नहीं है कि उन्होंने आपके लिए बहुत असानी से अच्छीज कर दी है प्रॉबलम हर जगा पर ही है लेकर जब फोन का था तब लोगों को अपार्मेट मिल रही थी जब email का सिस्टम था तब भी मिल रही थी और आप भी मिल रही है जो थोड़ी से effort करते हैं उनको मिलती है इसलिए इसके उपर negative होने की जरूरी नहीं है कि हम चाहिज उपर से उनको promote करें हम promote नहीं करें हम अपनी बात करें कि अगर आप अच्छे तरीके से चलेंगे या हमसे बात कर लेंगे या हमसे consult कर लेंगे तो हम आपको तरीका जरूर पता देंगे जिससे आप performance जो है वो ल उनके अंदर उनका apply करवाया जा सके तो अगर आप interested हैं तो उसके लिए आप document share करें इंशाला हम September से 1st September के बाद इसको properly students की application लेनी शुरू कर देंगे और उसको start भी कर देंगे दूसरा यह है कि जल्दी apply करने का फाइदा यह होता है कि अगर आप first call के अंदर apply करते हैं तो आपको multiple universities मिल जाती है multiple courses मिलते हैं और आपको जो है उसके अंदर acceptance जो है उसके जैसे जितनी जल्दी आपका acceptance आएगा उसके बाद आपका pre enrollment और आपका embassy appointment वाला उतनी ही चल्दी आपका solve हो जाएगा तो अगर आप जो है end पर जाएंगे तो ultimately rush जादा हो जाएगा अगर आप start में करेंगे तो आपका rush कम जो है आपको फिस करना पड़ेगा तो इसलिए मेरी suggestion यही है कि आप जल्द जल्द अपना process start करवाएं जैसे ही जो है हम इन्शाला सब्टेंबर में start करेंगे तो आप भी जल्द जल्द apply करें ताकि हम जैसे ही portal open होंगे इन्शाला उन में apply करें और इन्शाला आपको जो है इसके अंदर benefit मिलेगा अगर आपने assessment करवानी है तो document state करें इन्शाला हम आपको abecius की assessment, universities, courses, हर चीज़ के बारे में जो है guide करेंगे और हमारा एक और भी है कि जो हमारी market के अंदर मौसील होगा है आपको यह नहीं बताएंगे को कौन सा course होग है वहाँ पर क्या chances है इस सारी चीज़े हम जो है आपके साथ मिशाला शेयर करके चलिए अमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद है योगी पसंद है इसको लाइक और शेयर कीजिएगा मजीद वीडियो के लिए आप मारा चैनल भी subscribe कर सकते हैं इसके साथ इजाज़ चात है इसकते हैं इसकते हैं फॉप झाब हैं इसकते हैं